Hey guys, welcome to Educator Bug. कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे फाइलम मोलस्का में रखे गए एक ऑर्गेनिज्म pila globosa के बारे में, उसका systematic position, उसका हैबिट और हैबिटेट और स्ट्रक्चर को हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फाइलम मोलस्का। फाइलम मोलस्का के जनरल करेक्टर्स को हमने डिस्कस कर रखा है प्रीवियस वीडियो में। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो उसे ज़रूर देखें, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। फाइलम मोलस्का में एक ऑर्गेनिज्म है जिसका नाम है pila globosa. pila क्या है? जीनस है, और ग्लोबोसा क्या है? इसकी स्पीशीज़ है। pila globosa को हम कॉमनली apple snail के नाम से भी जानते हैं। क्यों कहते हैं हम इसको apple snail? क्योंकि इसकी कुछ स्पीशीज़ ऐसी होती है जिसका जो साइज़ है वो एप्पल के साइज़ जितना हो सकता है, इसी वजह से इन्हें हम apple snail के नाम से भी जानते हैं। चलिए इनका systematic position देख लेते हैं हम। फाइलम मोलस्का, pila globosa को फाइलम मोलस्का में रखा गया है। क्लास गैस्ट्रोपोडा, ऑर्डर है मीजोगैस्ट्रोपोडा, जीनस है pila, स्पीशीज़ है ग्लोबोसा। एक बात आप ज़रूर ध्यान रखेंगे, जब भी हम जीनस का नाम कॉपी में लिखते हैं, जैसे यहाँ पे pila जो जीनस, इसका फर्स्ट लेटर कैसा है? कैपिटल है। तो हमेशा ध्यान रखेंगे जो जीनस है उसका जो फर्स्ट लेटर होता है वो कैपिटल होता है, और हम जीनस को जो है वो अंडरलाइन करते हैं जब हम इसको कॉपी में राइट डाउन करते हैं। और साथ साथ में जो स्पीशीज़ होती है, स्पीशीज़ का जो फर्स्ट लेटर है उसको हम स्मॉल लेटर से लिखते हैं। यहाँ हम देख सकते हैं ग्लोबोसा जो है स्पीशीज़ है, उसका जो फर्स्ट लेटर है वो स्मॉल लेटर से लिखा गया है और इसको हम अंडरलाइन करते हैं। जीनस को भी अंडरलाइन करेंगे और स्पीशीज़ को भी अंडरलाइन करते हैं। ये आई सी जेड एन के रूल के अकॉर्डिंग होता है। अब हम डिस्कस कर लेते हैं pila के habit and habitat के बारे में कि आखिर जो pila है वो कहाँ पर रहता है। Pila globosa is one of the largest fresh water mollusc. Pila globosa कहाँ पे हमें देखने को मिलता है? ये फ्रेश वाटर में हमें देखने को मिलता है। फ्रेश वाटर मोलस्क है। मोलस्क क्यों कहा गया है? क्योंकि फाइलम मोलस्का में रखा गया है, तो हम इसको कह सकते हैं ये एक फ्रेश वाटर मोलस्क है। It is commonly found in ponds, lakes, pools, marshes etcetera. अभी हमने पढ़ा कि जो pila globosa है वो फ्रेश वाटर मोलस्क है, फ्रेश वाटर में पाया जाता है। तो फ्रेश वाटर में कहाँ पे, जैसे कि पॉन्ड्स हो गया, लेक्स, पूल्स, मार्शेज, इन सभी में जो है ये हमें देखने को मिलता है। मार्शेज कहने का मतलब है दलदली इलाके में भी हमें देखने को मिलता है। It creeps very slowly with the help of its ventral muscular foot. अगर आप में से किसी ने snail को देखा होगा तो आपने ज़रूर नोटिस किया होगा कि जो snail है वो धीरे धीरे चलता है, धीरे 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 रेंगते हुए चलता है। यहाँ पे हम देख सकते हैं ये snail की इमेज दिखाई गई है, ये जो है ये धीरे धीरे स्लोली स्लोली जो है वो रेंगते हुए चलता है अपने मस्कुलर फुट के थ्रू, अपने फुट के थ्रू ये धीरे धीरे चलता है। अगर किसी ने snail को देखा हुआ है तो वो कमेंट में ज़रूर बताएंगे मुझे। It is commonly used as food by some people, mainly the people of West Bengal, Bihar and other parts of India.
इंडिया के कुछ पार्ट जैसे कि वेस्ट बंगाल, बिहार में जो रहने वाले लोग होते हैं वो इसको एज ए फूड भी यूज़ करते हैं, वो अपने खाने में इसको यूज़ करते हैं। अब हम डिस्कस कर लेते हैं इसकी एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी के बारे में, pila की एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी के बारे में कि आखिर वो कैसा दिखता है एक्सटर्नली, बाहर से हमें कैसा देखने को मिलता है। pila को हम हिंदी में क्या कहते हैं, घोंघा भी कहते हैं। फर्स्ट है वो है shell. The shell of pila is univalve but coiled around a central axis in right-handed spiral. अगर हम pila को देखें तो हमें क्या देखने को मिलता है, उसके ऊपर एक शेल प्रेजेंट होती है, आगे से उसका कुछ पार्ट जो है इसे बाहर निकला हुआ होता है। तो यहाँ पे इसी शेल की बात की गई है। जो शेल है pila का वो कैसा होता है, यूनिवेल्व होता है। यूनिवेल्व कहने का मतलब है वो एक वेल्व से मिलकर के बना होता है। वेल्व कहने का मतलब है सिंगल पीस से बना होता है। Coiled around a central axis in right handed spiral, और सेंट्रल एक्सिस से राइट हैंडेड की तरफ ये जो है स्पाइरल होता है या कॉइल्ड होता है। The small rounded tip of the shell represents the apex and the whorl surrounded it is the apical whorl. अगर हम यहाँ इस शेल के टॉप पे देखें, बिल्कुल टिप पे देखें, यहाँ पे हमें इस स्मॉल राउंडेड क्या देखने को मिल रहा है, एक टिप देखने को मिल रही है, जिसे हम क्या कहते हैं, एपेक्स कहते हैं, शेल का एपेक्स कहते हैं। और जो होल इसको सराउंडेड किए हुए है, जो होल इसको घेरे हुए, उसे हम क्या कहते हैं, एपिकल होल कहते हैं। The lowermost whorl is largest and is known as body whorl. The line of contact between two adjacent whorls is called as suture. यहाँ हम नीचे की तरफ देखें, ये नीचे की तरफ ये जो बड़ा सा होल हमें देखने को मिल रहा है, ये पूरा का पूरा, इसे हम क्या कहते हैं, बॉडी होल कहते हैं। ये क्या है, सबसे लार्जेस्ट है, इनसे हम देख सकते हैं, इनसे तो ये बड़ा है, तो ये इसे हम क्या कहते हैं, बॉडी होल कहते हैं। वो लाइन जो कि दो एडजेसेंट हॉल को कॉन्टैक्ट कर रही है, एक दूसरे से जोड़ रही है, उसे हम क्या कहते हैं, सटर कहते हैं। हम देख सकते हैं ये दो एडजेसेंट हॉल को जो है वो जोड़ रही है, कॉन्टैक्ट कर रही है, इसको हम क्या कहते हैं, सटर कहते हैं। The body whorl of the shell opens to the exterior by a wide opening, the shell mouth. ये जो बॉडी हॉल है ये बाहर की तरफ एक वाइड ओपनिंग, चौड़ी ओपनिंग से ये ओपन हो रहा है। इस ओपनिंग को हम क्या कहते हैं, माउथ कहते हैं, या हम कह सकते हैं ये शेल का माउथ है। It is bounded by an outer lip of an inner columnar lip. ये जो माउथ है ये आउटर और इनर लिप से जो है वो घिरा हुआ होता है। इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम कॉलमनार लिप कहते हैं। ये हम देख सकते हैं ये आउटर लिप है और ये अंदर की तरफ क्या है, ये इनर लिप है, ये वाला इनर लिप है, ये आउटर लिप है। इसे हम क्या कहते हैं, इन दोनों को कॉलमनार लिप कहते हैं। When the animal body is completely withdrawn, the shell mouth is closed by a flat oblong plate, the operculum. जब जो pila है वो इस शेल से कम्प्लीटली बाहर निकल जाएगा, इसको इससे यहाँ से होते हुए बाहर निकल जाएगा, तो ये जो शेल है इसका जो माउथ है ये क्या हो जाता है, एक फ्लैट चपटी जो है ओब्लोंग प्लेट से ढक जाता है, जिसे हम क्या कहते हैं, ऑपरसुलम कहते हैं।
नेक्स्ट है वो है बॉडी। शेल के बाद हम डिस्कस कर लेते हैं इसकी बॉडी के बारे में। Body of Pila is divisible into four regions, head, foot, visceral mass and mantle. Pila की जो बॉडी है वो चार रीजन में डिवाइड रहती है, या हम कह सकते हैं इसकी जो बॉडी है वो चार पार्ट्स में डिवाइड रहती है, हेड में, फुट में, visceral mass और mantle में। तो एक एक करके हम इनको डिस्कस करते हैं। फर्स्ट है वो है head. Head is anterior fleshy part of the body. यहाँ पे दिखाया गया है pila को, जो कि क्या है, शेल से बाहर निकला हुआ है। यहाँ हम देख सकते हैं इसकी बॉडी के एंटीरियर पार्ट पे क्या प्रेजेंट है, इसका हेड प्रेजेंट है। It bears mouth, two pairs of contractile tentacles and a pair of eyes. इसके हेड पे ही दो पेयर जो है वो कॉन्ट्रैक्टाइल टेंटिकल्स प्रेजेंट रहते हैं और एक पेयर आई का प्रेजेंट रहता है। यहाँ हम देख सकते हैं एक पेयर जो है वो टेंटिकल्स का प्रेजेंट है, ये क्या है, फर्स्ट टेंटिकल है, और एक पेयर ये टेंटिकल्स है, ये वाले लार्ज है। तो ये फर्स्ट टेंटिकल्स का पेयर है और ये सेकेंड टेंटिकल्स का पेयर है, और एक पेयर इनमें आई प्रेजेंट है, ये हम देख सकते हैं एक पेयर आई प्रेजेंट है इनमें। The anterior pair of tentacles is called the cephalic tentacles. The posterior pair of tentacles is long, fleshy and contractile. ये जो एंटीरियर साइड पे आगे की तरफ जो पेयर है टेंटिकल्स का, जिसे हम फर्स्ट टेंटिकल कह रहे हैं, इन्हें ये कैसे हमें शॉर्ट छोटे देखने को मिलते हैं और हम इन्हें क्या कहते हैं, सिफेलिक टेंटिकल्स कहते हैं। जबकि पीछे की तरफ ये जो पेयर है टेंटिकल्स का, ये कैसे हैं, ये लॉन्ग टेंटिकल्स हमें देखने को मिल रहे हैं, देख सकते हैं हम ये लॉन्ग है और ये कैसे होते हैं, ये कॉन्ट्रैक्टाइल होते हैं। नेक्स्ट पार्ट है बॉडी का, वो है foot. Foot is the locomotory organ of Pila and lies below the head. It contains pedal glands which secrete a slime trail during locomotion. Pila का जो फुट है वो कैसा है, लोकोमोटरी ऑर्गन है। लोकोमोटरी ऑर्गन कहने का मतलब है ये जो फुट है इसी की हेल्प से जो pila है वो मूव करता है, एक जगह से दूसरी जगह जाता है। ये जो फुट होता है वो हेड के नीचे प्रेजेंट रहता है। ये हम देख सकते हैं ये हेड था इसका pila का, इसके नीचे ही ये क्या प्रेजेंट है, ये फुट प्रेजेंट है। इसकी हेल्प से जो ये pila है वो एक जगह से दूसरी जगह मूव करता है। फुट में क्या प्रेजेंट रहती हैं, पीडल ग्लैंड्स प्रेजेंट रहती है। ये जो पीडल ग्लैंड्स हैं वो क्या सिक्रीट करती हैं, स्लाइम ट्रेल सिक्रीट करती हैं ड्यूरिंग लोकोमोशन। आपने कभी देखा होगा कि जब जो snail है वो मूव करता है, धीरे धीरे मूव करता है अपने फुट की हेल्प से, तो उसके पीछे हम देख सकते हैं एक सब्सटेंस सा हमें देखने को मिलता है, ट्रांसपेरेंट सब्सटेंस देखने को मिलता है। तो वो इन्हीं पीडल ग्लैंड से जो है वो सिक्रीट होता है। The anterior part of the foot is round and the posterior dorsal surface bear the operculum. Foot का जो एंटीरियर पार्ट होता है वो कैसा होता है, राउंडेड होता है, जबकि जो पोस्टीरियर वाला डोर्सल सरफेस है उस पर क्या प्रेजेंट रहता है, अपरसुलम प्रेजेंट रहता है। यहाँ हम देख सकते हैं ये फुट का जो एंटीरियर आगे वाला जो पार्ट है वो कैसा है, राउंडेड है, जबकि जो पीछे वाला पार्ट है, पीछे वाला जो डोर्सल सरफेस उस पर क्या प्रेजेंट है, अपरसुलम प्रेजेंट है।
नेक्स्ट पार्ट है बॉडी का, वो है visceral mass. All visceral organs are contained in this lump like structure that lies above the head foot complex. अगर हम यहाँ देखें, यहाँ पे हमें हेड के ऊपर एक लम्ब लाइक स्ट्रक्चर देखने को मिल रहा है, जिसे हम क्या कहते हैं, visceral mass कहते हैं। इसके अंदर जितने भी विसरल ऑर्गन्स हैं वो प्रेजेंट रहते हैं। It is soft and grey to the dark brown in colour. It is a spiral and coiled like the shell. ये जो visceral mass है वो कैसा होता है, सॉफ्ट होता है और इसका जो कलर है वो ग्रे से लेकर के डार्क ब्राउन हो सकता है और ये हमें कॉइल्ड देखने को मिलता है। जैसे कि शेल जो है वो कॉइल्ड था, इसी तरह से ये जो visceral mass है वो भी हमें कॉइल्ड देखने को मिलता है। ये जो स्ट्रक्चर दिखाया गया है pila का, ये स्ट्रक्चर तब दिखाया गया है जब जो pila है वो शेल से पूरी तरह बाहर है। नेक्स्ट जो पार्ट है बॉडी का वो है mantle. Skin of the visceral mass forms a thin and delicate covering called the mantle. अब ये जो visceral mass है इसकी जो स्किन है वो एक पतली और डेलिकेट कवरिंग बना लेती है, जिसे हम क्या कहते हैं, mantle कहते हैं। It protects the soft visceral mass and also act as protection hood over the head and its appendages. ये जो mantle है वो क्या प्रोटेक्ट करती है, ये जो सॉफ्ट visceral mass है इसको ये प्रोटेक्ट करती है, इसको सुरक्षा देती है और साथ साथ में ये हेड और उसके जो अपेंडेजेस है उसको भी प्रोटेक्ट करने का काम करती हैं। Anteriorly the mantle become thickened and pigmented. आगे की तरफ ये जो mantle है वो कैसा हो जाता है, थिक मोटा हो जाता है और पिगमेंटेड हो जाता है। यहाँ हम देख सकते हैं, यहाँ पे हमें क्या देखने को मिल रहा है, ये हैंगिंग स्ट्रक्चर देखने को मिल रहा है। ये जो लेफ्ट वाला है इसे हम लेफ्ट स्यूडोपोडियम कहते हैं और जो राइट वाला है इसको राइट स्यूडोपोडियम कहते हैं। तो गाइस ये हमने डिस्कस किया pila globosa के systematic position, habit, habitat के बारे में और साथ साथ में इसका कंप्लीट स्ट्रक्चर डिस्कस कर लिया। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।